Hello investors, welcome to another video of Bazaar Bulls Eye. I hope आप सब अच्छा कर रहे हैं। Thank you so much, आपने हमारे सभी वीडियोस को इतना प्यार दिया और इसी तरह आप हमारे आने वाले सब वीडियोस को लाइक करते रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना प्लीज़ मत जाइए और सारे वीडियोस को अपने इन्वेस्टर फ्रेंड्स के साथ में ज़रूर शेयर करिएगा और उनसे फीडबैक भी लीजिएगा कि हमें और हमारे वीडियोस में क्या-क्या इंप्रूवमेंट्स करनी चाहिए और आ, हमें आने वाले टाइम में कौन से कौन से कंपनी के ऊपर वीडियोस बनाने चाहिए। और प्लीज़ ये ये जो वीडियोस हैं आप शुरुआत से लेकर एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो इस वीडियो की शुरुआत करने से पहले we are proud to be associated with Angel One. ये Angel Broking है। अगर मेरे किसी भी इन्वेस्टर फ्रेंड को अगर अपने लिए एक Demat account ओपन करना है जिसकी फर्स्ट ईयर की एनुअल फी बिल्कुल फ्री है, वो हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर अपने लिए एक Demat account ओपन कर सकता है। तो चलिए अब शुरू करते हैं इस कंपनी के बारे में। कंपनी का नाम है प्राइकॉल लिमिटेड। शानदार कंपनी, बेहतरीन क्लाइंट्स, बहुत ही अच्छा बिजनेस मॉडल, एक ग्रोइंग कंपनी और आने वाले टाइम में इस कंपनी में बहुत अच्छे रिटर्न्स जो है मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, क्योंकि कंपनी ने काफ़ी अच्छी ग्रोथ दिखाई है। कंपनी के जो मैनेजमेंट के जो प्लान्स हैं वो बहुत अच्छे हैं, बहुत शानदार हैं। तो चलिए अब थोड़ा इस कंपनी के ऊपर डिस्कस करते हैं। कंपनी के फंडामेंटल एनालिसिस ऐसे हैं कि इसका लगभग साढ़े ग्यारह सौ पचास या ग्यारह सौ साठ करोड़ का इसका जो मार्केट कैप है और इसका करंट मार्केट प्राइस है 95.20। और इसका जो सेल्स है आप देखेंगे तो यहाँ पे इसकी सेल्स अच्छी खासी इंक्रीज हो रही थी, बट जून में आपको यहाँ पे थोड़ा सा आपको एक डेंट देखने मिलेगा because इस कंपनी को हल्का डेंट मिला था, because आपको पता होगा कि सेकंड लॉकडाउन लगा था तो सेकंड लॉकडाउन में सेल्स जो है वो सबकी कम हुई थी, तो इसकी भी वहाँ पे इसको डेंट मिला है। और नेट प्रॉफिट भी इनकी अच्छी खासी इंक्रीज हो रही थी, बट यहाँ पे लास्ट दो क्वार्टर से जो इसकी नेट नेट प्रॉफिट वो बहुत कम हो गई है। उसका रीज़न मैं आपको बता दूंगा कि उसका रीज़न क्या था। और ईपीएस भी अगर आप देखेंगे तो सितंबर 20 में इसकी ईपीएस अच्छी खासी थी, बट अभी इसकी जो एवरेज ईपीएस अगर हम देख रहे हैं तो वन रुपी के करीब इसकी जो एवरेज ईपीएस अगर हम कंसिडर करें तो उतनी ही है। बट इसका रीज़न ये था कि यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे ना इस कंपनी ने अपनी एक अपनी एक सब्सिडरी जो है वो सेल करके वहाँ से जो इसको एक ऑपरेटिंग जो एक मार्जिन आया, जो अदर इनकम आई थी, अगर आप इनके जो इनके फंडामेंटल्स है वहाँ पे जाकर अगर आप देखेंगे तो वहाँ पे जो इनको अदर इनकम से जो वहाँ पे जो इनको इनकम आई थी, जिसकी वजह से उसकी ईपीएस यहाँ पे हमें जो है वो देखने मिली और उनका नेट प्रॉफिट भी यहाँ पे इंक्रीज हुआ। बट कंपनी ने एक चीज़ बहुत अच्छी की कि जब इनको अदर इनकम जो इन्होंने अपनी सब्सिडरी को जब बेचा, जब वहाँ से जो जो भी इनको रेवेन्यू आया, उससे इस कंपनी ने अपने यहाँ पे डेट्स कम किए हैं, जो एक स्ट्रॉन्ग इंडिकेटर है, एक अच्छी मैनेजमेंट का इंडिकेटर है कि येस एक बहुत शानदार मैनेजमेंट है, जिसका फोकस ये है कि जब इसने अपनी सब्सिडरी को बेचा और इसका फोकस ये है कि ये आने वाले टाइम में अपने डेट को जल्द से जल्द कम करे और अपनी कंपनी की ग्रोथ दिखाए। इसीलिए आपको यहाँ पे जो है, यहाँ से यहाँ पे थोड़ा आपको जो है वो डिप देखने मिलेगा। बट ऑन एन एवरेज अगर आप इसकी, अगर किसी भी मेरे फ्रेंड को या इन्वेस्टर फ्रेंड को अगर एक ईपीएस की नॉर्मल कैलकुलेशन देखनी है कि एक ईपीएस को कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो अगर आप उसकी ईपीएस की कैलकुलेशन देखेंगे तो आपको एग्जैक्टली यही प्राइस पे आपको ये कंपनी खड़ी होते हुए दिखेगी, जो बहुत ही एक अच्छा लेवल है। और मार्केट ने इस कंपनी को इतनी अच्छी वैल्यूएशन क्यों दी, इस कंपनी में इतना अच्छा रनअप क्यों आया, वो आने वाले स्लाइड में मैं आपको बता दूंगा। और इसकी प्रमोटर होल्डिंग भी यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे इसकी प्रमोटर होल्डिंग स्टेबल है। एफ आई एस का काफ़ी अच्छा स्टेक है, डी I S का अभी जो है वो लास्ट क्वार्टर में स्टेक खत्म हो गया, बट पब्लिक की होल्डिंग भी काफ़ी अच्छी है इस कंपनी में। शेयर कैपिटल जो है वो मार्च 2020 तक अच्छा था, स्टेबल था, बट मार्च 21 में इस कंपनी ने राइट इशू किए थे, जिसकी वजह से इसका जो शेयर कैपिटल है यहाँ पे थोड़ा इंक्रीज होते हुए देखने मिलेगा आपको। और इसके जो रिजर्व्स है, रिजर्व्स अगर आप देखेंगे तो बहुत ही अच्छे रिजर्व्स हैं यहाँ पे। और यहाँ से अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे इस कंपनी का रिजर्व यहाँ पे लास्ट ईयर से ये साल में रिजर्व इसका बड़ा था, और इसने देखिए यहाँ पे वो रिजर्व को मेंटेन करते हुए इसने अपना जो डेट है वो बोरोइंग एकदम कम कर दी। उसका रीज़न ये था कि कंपनी ने, जैसे मैंने आपको बताया कि इस कंपनी ने जब जब कैपेक्स भी किया है, इस कंपनी ने एक्चुअली में काफ़ी अच्छा एक, एक अमाउंट का कैपेक्स किया था, जो कैपेक्स का आपको यहाँ पे जो है यहाँ पे आपको देखने मिलेगा कि अचानक से यहाँ पे बोरोइंग्स बढ़ गई। बट यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये जो ईपीएस जो होती है, अगर कभी भी कंपनी में कोई अगर राइट इशू होते हैं या फिर अगर आप समझिए कि वो जब एक कंपनी अपना शेयर कैपिटल इंक्रीज करती है तो उससे भी ईपीएस में जो है वो, वो घटाव देखने मिलता है, जिसका जो हमें यहाँ पे देखने मिला। एंड अगर आपको जो कंपनी ने जो कैपेक्स किया, कैपेक्स करने के बाद में सबसे अच्छी बात ये थी कि इस कंपनी ने अपनी बोरोइंग जो है वो कंटिन्यूसली घटाई, और घटाने के बाद अभी आज ये कंपनी जो है आने वाले टाइम में इस कंपनी के जो एमडीज हैं उन्होंने भी यही कहा है कि बाय 2023 ये अपने जो है जो इनके जो डेट है ये वो, वो बिल्कुल ख़त्म कर देंगे, जो जिसके इंडिकेशन हमें यहाँ पे देखने मिल रहे हैं। तो ये कंपनी जो है ये उस तरीके से अगर जो अगर हम सोचे लॉन्ग टर्म के पर्पस पे कि अगर हाँ ये एक कंपनी ऐसी है जिनकी मैनेजमेंट भी शानदार है, जिनकी ग्रोथ बहुत ही अच्छी है, जो, जो कंपनी का विजन एकदम क्लियर है कि आने वाले टाइम में इस कंपनी को करना क्या है, और उसके बाद में इस कंपनी के जो प्रोडक्ट्स हैं, जो लाइन ऑफ प्रोडक्ट्स है, जो, जो सेगमेंट में, जिस सेगमेंट में कंपनी जो है काम करती है वो, वो सेगमेंट एकदम शानदार है। और सबसे बड़ी बात, इतनी छोटी कंपनी होने के बावजूद भी ये कंपनी जो ये, ये जो कंपनी के जो क्लाइंट्स है वो बहुत शानदार है। तो आने वाली स्लाइड में हम वो भी देखेंगे। तो अब सबसे पहले ये एक अच्छा, ये एक बेसिक फॉर्मेट रहेगा हमारे सभी वीडियोस के लिए आने वाले टाइम में कि एक हम आपके लिए कुछ एक की इन्फॉर्मेशन लेके आएंगे, बताएंगे आपको कि बेसिकली वो कंपनी में एग्जैक्टली है क्या। तो प्राइकॉल जो है वो एंगेज्ड है manufacturing and selling of instrument cluster, आपको पता होगा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर क्या होता है, and other allied automobile components to OEM and replacement markets. आपको मतलब आउटसाइड जो रिप्लेसमेंट मार्केट आपको पता है कि जो आ, आप अगर जाते हैं तो सेकेंड हैंड, या फिर आपको पता है कि अगर आपका आप, आपकी सर्विस वारंटी खत्म हो गई आप, या फिर आप आफ्टर मार्केट वहाँ पे जाके अगर आपको कुछ परचेज करना है तो वहाँ के लिए ये जो है उनके लिए ये इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर और दूसरे जो एलाइड ऑटोमोबाइल जो कंपोनेंट्स है वो बनाती है। और उनके जो कंपनी के जो प्रोडक्ट पोर्टफोलियो में ये भी है कि DIS system जो ड्राइवर जो ड्राइवर इंफॉर्मेशन सिस्टम जो क्लस्टर है वो भी बनाती है, सेंसर्स बनाती है, स्विच भी बनाती है, पंप्स बनाती है, मैकेनिकल प्रोडक्ट्स बनाती है, टेलीमैटिक्स, कनेक्टेड व्हीकल सॉल्यूशंस। ये एक ये एक, एक नया you know topic है जिसके ऊपर आपको पढ़ना चाहिए कि टेलीमैटिक्स, कनेक्टेड व्हीकल सॉल्यूशंस क्या होती है, एंड ऑटो इलेक्ट्रिकल प्रोडक्ट्स, ये उसके ऊपर भी ये काम करती है। The company has high concentration in two wheeler industry as as it derive 70% of the revenue from from this segment alone. तो टू व्हीलर इंडस्ट्री से 70% इस कंपनी को रेवेन्यू जनरेट होता है। और इसके बाद में कंपनी ने एक कंपनी ने जो है वो नए प्रोडक्ट्स जो है वो कमर्शियल व्हीकल और प्राइवेट व्हीकल के लिए भी स्टार्ट बनाना स्टार्ट किया है पुणे में, पुणे, कोयम्बटूर और मानेसर में। और प्रेजेंटली जो कंपनी है 90% of the revenue from the domestic market इसको आता है और 10% जो है इसको ये एक्सपोर्ट मार्केट से इसको अभी रेवेन्यू आता है। और एक्सपोर्ट जो है इनका जो है वो 30 से 10% हो गया 2020 से 2021 में। और ये इसका रीजन है primarily due to disinvestment of various loss making foreign subsidiaries. मैंने आपको जब स्लाइड की शुरुआत की, जब मैं आपको फंडामेंटल बता रहा था, तो उस समय मैंने आपको बताया कि उन्होंने काफ़ी सारी अपनी जो है वो सब्सिडरीज जो है वो कम कर दी, जो लॉस मेकिंग थी सब्सिडरीज को उन्होंने बंद कर दिया, जिसकी वजह से वहाँ पे आपको अदर इनकम देखने मिली। देखने के बाद उन्होंने उस चीज़ को अच्छे से यूज़ करते हुए अपना कंपनी ने अपना डेट कम कर दिया। और ये है मैसेज फ्रॉम द एमडी, जो कंपनी ने 300 करोड़ का कैपेक्स किया था, कर, कर चुकी है इन द लास्ट 2 इयर्स, जो आपको इनकी बोरोइंग में देखने मिला। और इन्होंने उससे दो उन्होंने नए प्रोडक्ट्स और उन्होंने दो प्लांट सेटअप किए जो अभी चल रहे हैं। एंड आने वाले टाइम में कंपनी कह रही है कि अभी थोड़े टाइम तक अभी कैपेक्स अभी नहीं होगा। और प्राइकॉल जो है वो अभी एक नए you know segment में एंटर करने जा रही है, जो जिसका फोकस पूरा पैसेंजर व्हीकल पे होगा, जो now that the non compete clause with Johnson Controls and Denso are over, because इनका ये जो ये जो इनका एक नॉन कॉम्पीट जो क्लॉज था जो जॉनसन कंट्रोल एंड डेंसो उनके साथ ही खत्म हो गया, इसीलिए ये एक नए नए सेगमेंट में जाने के लिए तैयार है। और प्राइकॉल ने, जैसे मैंने आपको पिछली स्लाइड में बताया, Pricol has sold loss making foreign subsidiary and return of rupees 400 crore and plans to turn debt free till 2023। 2023 तक ये कंपनी का प्लान है और जो दिख भी रहा है इनकी वैल्यूएशंस में कि ये आने वाले समय में, आने वाले टाइम में अगर कंपनी की सेल्स अगर स्टेबल रही, से अगर इसके नेट प्रॉफिट अच्छे आते रहे तो कंपनी 2 साल में ये अपने आप को डेट फ्री कर देगी।
बेसिकली ये कंपनी क्या करती है, ये कंपनी की ये बिजनेस वर्टिकल्स है। वाइपिंग सिस्टम्स हो गया, आपको पता है वाइपिंग सिस्टम्स क्या होते हैं, पंप्स एंड एलाइड प्रोडक्ट्स, ये आप देख सकते हैं। बेसिकली ये आप ये पंप्स और ये driver information system and sensors जो आपको आपने देखा होगा, इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर हो गए, जो ड्राइवर सेंसर्स, जो ड्राइवर यू नो सेंसर, जो सेंसर्स है बेसिकली जो गाड़ी के लिए पूरा you know आपको पता होगा कि जब भी कोई गाड़ी में कोई इशू आ रहा है या कुछ भी, तो आपको वो वो सेंसर्स ये पूरा ये सब कंपनी बनाती है। और टेलीमेटिक्स भी है, ये कंपनी वो बनाती है। उसके बाद में यहाँ यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये टू व्हीलर और थ्री व्हीलर में ये सारे जो है ये प्रोडक्ट्स बनाती है, जिसमें आप देख सकते हैं temperature sensor, body control module, water pump, oil pump, oxygen sensor, chain tensioner, auto fuel cock, ये सारी चीज़ें जो हैं ये टू व्हीलर और थ्री व्हीलर सेगमेंट के लिए ये बनाती है। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी आप देख सकते हैं यहाँ पे वो बनाती है। उसके बाद में इन, जो इनके टू व्हीलर सेगमेंट के जो क्लाइंट्स है, आप जो भी क्लाइंट का नाम लीजिए, सारे के सारे क्लाइंट जिसके इस कंपनी के पास है। और आपको पता होगा कि टू व्हीलर में आ, आने जो इलेक्ट्रिक व्हीकल की जो थीम चल रही है, तो तो आपको पता होगा कि जो टू व्हीलर के जो आजकल के जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आ रहे हैं वो जीपीएस बेस्ड है और उनमें काफ़ी सारे चेंजेस आ रहे हैं, तो ये कंपनी भी वो वो सारा काम कर रही है। तो उसके बाद में अगर आप देखेंगे तो फोर व्हीलर में ये कंपनी जो है वो ये ये सारी चीज़ें बनाती है, जिसमें वाइपिंग सिस्टम, इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, ये सारी चीज़ें ये फोर व्हीलर सेगमेंट के लिए भी बनाती है। बहुत सारे प्रोडक्ट हैं ये। और उसके बाद में उस इस फोर व्हीलर सेगमेंट में इनके जो क्लाइंट्स हैं आप देखिए Mercedes Benz, Volkswagen, Fiat, GM, Honda, Mitsubishi, Maruti Suzuki, Maruti आपको पता है इंडिया का जायंट है फोर व्हीलर सेगमेंट में, mahindra, tata, Toyota, suzuki, Skoda, ये सारे इसके बड़े बड़े क्लाइंट्स हैं। और अगर आप देखेंगे tractors and off road vehicles, तो ये सिर्फ पैसेंजर और ये सब व्हीकल्स के लिए नहीं, ये ट्रैक्टर और ऑफ रोड व्हीकल्स के लिए भी ये सारे इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, ये सारी चीज़ें ये उनके लिए भी बनाती है। और उसके बाद में ये ट्रैक्टर्स में इनके जो क्लाइंट्स हैं, बड़े बड़े सब क्लाइंट्स हैं इसके अंदर आप देख सकते हैं, mahindra हो गया, स्कॉट्स हो गया, देन बी एम एल हो गया, जे सी बी हो गया, ये एल एन टी हो गया, ये सबके लिए ये ये सारे प्रोडक्ट्स बनाती है। और उसके बाद में जो इसका इनका जो इंडस्ट्रियल सेगमेंट है, वो इन, इनके जो इंडस्ट्रियल सेगमेंट में अगर आप देखेंगे तो oil pump, pressure sensor, temperature sensor, gauge, ये फ्यूल फ्यूल फीड पंप, ये सारी चीज़ें ये इंडस्ट्रियल सेगमेंट में बनाती है, जिनके ये क्लाइंट्स हैं। ये आप देख सकते हैं डेल्फी, डेंसो, देन उसके बाद में टेक्सान, पोलारिस, देन ये ये सारे इसके ये कॉलर इंजन, ये उन सब के लिए ये इंडस्ट्रियल सेगमेंट में ये प्रोडक्ट्स बनाती है। और अभी अगर आप देखेंगे तो इनके कमर्शियल व्हीकल के जो क्लाइंट्स हैं, तो इनके कमर्शियल व्हीकल के इतने सारे क्लाइंट्स हैं, Mahindra, Nissan, Tata, then Ashok Leyland, Force, Swaraj Mazda, ये सारे इसके कमर्शियल व्हीकल के क्लाइंट्स हैं जिनके लिए ये प्रोडक्ट्स बनाती है। अब चलते हैं इस कंपनी के Technical Analysis के ऊपर। तो अगर आप देखेंगे यहाँ पे जब आपको अगर मैंने जब स्लाइड की शुरुआत में मैंने जब आपको बताया कि एक मार्केट जब किसी भी कंपनी को वैल्यूएशन देता है तो मार्केट के वैल्यूएशन देने के पीछे बहुत सारे रीजंस होते हैं। उनमें से एक रीज़न होता है कि कंपनी का मैसेज क्या है, कंपनी का विजन क्या है, कंपनी के प्रोडक्ट्स क्या है, कंपनी के जो मैनेजमेंट का विजन क्या है फ्यूचर के लिए, उन सब चीज़ों को देखते हुए मार्केट एक कंपनी को वैल्यूएशन देती है। इसीलिए प्राइकॉल को इतनी अच्छी वैल्यूएशन मिली है और प्राइकॉल अगर यही चीज़ों पे अगर सस्टेन करेगी, आने वाले टाइम में प्राइकॉल आपको मल्टीफोल्ड रिटर्न्स देगी। तो यहीं पे आप देखेंगे तो फेब जो है, फेब यहाँ से इस कंपनी ने अच्छे खासे रिटर्न देना चालू किया। तो यहाँ पे इसने 106 का जो इसने टॉप अचीव किया, टॉप अचीव करने के बाद में यहाँ पे इस कंपनी ने जो है वो ब्रेकडाउन दिया। ब्रेकडाउन के बाद में वापस ये कंपनी अभी चलना शुरू हो चुकी है। तो ये कंपनी में अगर आप देखेंगे तो फ्रेश यहाँ पे अच्छी खासी वॉल्यूम आई है, इसके इंडिकेटर्स भी काफ़ी ज़्यादा बुलिश हैं। तो ये जो ये जो रीजंस है, ये कंपनी जो है एक अच्छे लेवल पे है और मुझे ऐसे लगता है कि ये कंपनी यहाँ से अच्छे खासे रिटर्न्स हमें वापस से इस कंपनी में देखने मिल सकते हैं और ये बहुत अच्छे लेवल पे है अगर किसी को भी एंट्री करनी है तो। तो थैंक यू सो मच, आपने हमारा वीडियो यहाँ तक देखा और इसी तरह आप हमारे चैनल पे बने रहिएगा। और आप, आप सभी को एक, एक ही रिक्वेस्ट है, प्लीज़ आप हमारे सब वीडियोस को शुरुआत से लेकर एंड तक देखिएगा। Thank you so much.